रुको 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 भाई, रुको रुको, थोड़ा सुन लो, रुको रुको रुको। अगर मैं आप लोग को कहूं कि 13,000 के अंदर में आपको ऐसा 5G smartphone देखने को मिल रहा है जिसपे MediaTek Dimensity 8100 का एक पावरफुल 5G processor देखने को मिल रहा है, तो आप लोग कहोगे भैया कि कुछ पी पा के आए हो क्या। उसी में अगर मैं आप लोग को कहूं कि वही स्मार्टफोन में आपको 6.6 इंचेस का फुल HD plus का Dolby Vision 144Hz का डिस्प्ले देखने को मिल रहा है, तो भैया आप लोग कहोगे कुछ भी। जी हाँ, वही अगर मैं ऊपर से आप लोग को कह दूं कि 64 मेगापिक्सल वाला ट्रिपल कैमरा सेटअप के साथ में 4K recording तक का सपोर्ट के साथ में आपको देखने को भी मिलेगा, तो कहोगे भैया कि पागल समझे हो का। उसी के साथ अगर कह दूं मैं आपको कि 5000 मिली एम्पेयर बैटरी के साथ में 67 वाट का चार्जर भी देखने को मिलेगा, तो कहोगे कुछ भी क्या फेंक रहे हो। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Redmi K50i के बारे में। जब इंडिया में ये लॉन्च हुआ था तो आपको 29,999 पे देखने को मिला था, लेकिन ये स्क्रीनशॉट आप लोग देख सकते हैं, रिफर्बिश में आपको देखने को मिल रहा है 12,999 पे। अब ये ऐसा वैसा रिफर्बिश नहीं है, यहाँ पर भी आपको 1 ईयर का वारंटी दे रहे हैं और 14 या 16 डेज का आपको रिप्लेसमेंट भी दे रहे हैं। उसी के साथ में आपको पूरा EMI का फैसिलिटी भी दे रहे हैं। तो अगर आप सोच रहे हो भैया अगर आप लोग को बाय करना है तो आप जाके विजिट कर सकते हैं और आप लोग चेक कर सकते हैं। मेरे सामने जो स्क्रीनशॉट शो हो रहा है, जो कुछ दिखाई दे रहा है मैं आप लोग को दिखा रहा हूं यहां पर, और आप जाके विजिट करके अगर आपको लगे कि ये ट्रस्टेड साइट है और ट्रस्टेड फोन, अच्छा फोन मिलेगा, वैसे तो ये लोग दिए हुए हैं 1 साल का वारंटी, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको बाय करना है या नहीं करना है। अगर आप सोच समझ के अगर बाय करते हो तो आपके लिए सही है, वरना बाद में मुझे आप कुछ नहीं बोल सकते, क्योंकि जो मुझे दिखाई दे रहा है मैं बस वो आप लोग को बता रहा हूं।